मशहूर एक्टर जैकी श्रॉफ और उनकी पत्नी आयशा श्रॉफ के बड़े पुत्र जय हेमंत श्रॉफ, जिन्हें फिल्म दुनिया में TigerShroff के नाम से जाना जाता है, ये युवा एक्टर आज युवाओं के दिल की धड़कन बन चुका है। Tiger भगवान शिव के भक्त है। TigerShroff ने ब्रॉल कंपनी की स्थापना भी की है। उन्होंने अपने समकालीन अभिनेताओं की MartialArts में काफी मदद भी की है। Tiger एक बेहतरीन डांसर और MartialArts में एक्सपर्ट भी है।
ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੂੰ
फोर्ब्स मैगजीन ने Tiger को 100 प्रभावशाली अभिनेताओं में स्थान भी दिया है। Tiger एक अच्छे इंसान भी है जो दूसरों की हमेशा मदद करते हैं।
ਲੇਡੀ ਕਿਉਂ ਤੂੰ ਕਰੇ ਮੁਝੇ ਕ੍ਰੇਜ਼ੀ ਸੋਹਣੀਏ ਲਵ
इनकी पहली फिल्म Heropanti है जो 2014 में रिलीज हुई थी।
ਬਜਾ।
Tiger हॉलीवुड में भी काम करना चाहते हैं। उन्होंने कुछ ऑडिशन भी दिए थे लेकिन फेल हो गए। Tiger Bollywood में 10 साल गुजार चुके हैं। उनकी फिल्म War ब्लॉकबस्टर रही है। Tiger की इमेज एक्शन और डांसिंग स्टार की है। इन दोनों ही चीजों में उन्हें महारत हासिल है। माइकल जैक्सन और ऋतिक रोशन उनके रोल मॉडल हैं। उनकी नेटवर्थ तकरीबन 125 करोड़ है। पर्सनल लाइफ की बात करें तो Tiger दिशा पाटनी के साथ रिलेशनशिप में रह चुके हैं, लेकिन दोनों का ब्रेकअप हो गया था। इसके बाद Tiger खुद को सिंगल बताते हैं। TigerShroff का जन्म 2 मार्च 1990 को एक्टर जैकी श्रॉफ और आयशा के घर मुंबई में हुआ था। Tiger की एक बहन भी है जिसका नाम कृष्णा है। पापा बचपन में उन्हें Tiger बुलाते थे। ऐसे में जब उन्होंने फिल्मों में आने की ठानी तो उन्होंने अपना नाम Tiger ही रख लिया। Tiger ने अमेरिकन स्कूल ऑफ बॉम्बे से पढ़ाई की है। उन्हें बचपन से ही MartialArts में दिलचस्पी थी। यही वजह है कि उन्होंने बचपन से ही इसकी training लेनी शुरू कर दी थी। 2014 में उन्हें ताइक्वांडो में ब्लैक बेल्ट मिला था। Tiger ने सिर्फ बारहवीं तक ही पढ़ाई की है। दिलचस्प बात यह है कि पैदा होते हुए Tiger को फिल्म मिल गई थी। दरअसल जब जैकी श्रॉफ के घर बेटे का जन्म हुआ तो फिल्म मेकर सुभाष घई उनके घर पहुंचे। Tiger को देखकर सुभाष ने उनके हाथ में 101 रुपए रखते हुए कहा, ये साइनिंग अमाउंट है और तुम्हें बतौर एक्टर मैं ही लॉन्च करूंगा। जब Tiger बड़े हुए और उन्होंने एक्टर बनने का फैसला लिया तो सबको यही लगा था कि सुभाष अपनी सुपरहिट फिल्म हीरो का रीमेक Tiger को लेकर बनाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। Bollywood फैमिली से ताल्लुक रखने वाले Tiger को बचपन से ही स्पोर्ट्स और डांसिंग का शौक रहा है।
हालाँकि उन्होंने एक्टर बनने का नहीं सोचा था। वो स्पोर्ट्स या Dance के फ़ील्ड में अपना करियर बनाना चाहते थे।
ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੂੰ ਵਿਸਲ ਵਜਾ।
TigerShroff को डांसिंग बहुत पसंद है और वे माइकल जैक्सन के बड़े फ़ैन हैं। वे अक्सर अपने सोशल मीडिया पर Dance वीडियो पोस्ट करते रहते हैं। TigerShroff फिटनेस के प्रति बहुत जागरूक हैं और उनकी कसरत दिनचर्या काफ़ी कठोर है। वे नियमित रूप से जिम में व्यायाम करते हैं और अपने शरीर को फिट रखने के लिए विभिन्न वर्कआउट्स करते हैं। टाइगर ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत 2014 में फ़िल्म Heropanti से की थी, जिसमें उनकी अभिनय और एक्शन दोनों की खूब तारीफ़ हुई। टाइगर को फुटबॉल खेलना बहुत पसंद है और वे इस खेल में काफ़ी अच्छे हैं। वे अपने स्कूल और कॉलेज के दिनों में फुटबॉल टीम के सदस्य रह चुके हैं। TigerShroff की फ्लेक्सिबिलिटी कमाल की है। वे आसानी से स्प्लिट्स और हाई किक्स कर सकते हैं, जो उनकी फ़िल्मों में अक्सर दिखाया जाता है। टाइगर को संगीत का भी बहुत शौक है। वे गिटार बजाना जानते हैं और गाने भी गाते हैं। टाइगर अपनी फ़िल्मों में ज़्यादातर स्टंट्स खुद करते हैं और इसके लिए विशेष प्रशिक्षण लेते हैं। वे अपनी फ़िल्मों में एक्शन सीन्स के लिए जाने जाते हैं। TigerShroff अपने फ़ैशन सेंस के लिए भी प्रसिद्ध हैं। वे अक्सर अपने स्टाइल और लुक्स से अपने फैंस को प्रेरित करते हैं। वो माइकल जैक्सन को इतना पसंद करते हैं कि फ़िल्म मुन्ना माइकल में उन्होंने स्ट्रीट डांसर का रोल माइकल जैक्सन को डेडिकेट किया था। TigerShroff अपने कोस्टार्स के साथ बहुत अच्छा व्यवहार करते हैं। वे अपने विनम्र और सहयोगी स्वभाव के लिए जाने जाते हैं। टाइगर अक्सर सेट पर अपने सहकलाकारों के साथ अच्छे संबंध बनाए रखते हैं और उनके साथ मिलकर काम करने में विश्वास रखते हैं। उनके कई को स्टार्स ने उनकी मेहनत, पेशेवर रवैया और सकारात्मक ऊर्जा की तारीफ़ की है। वे सभी के साथ समान रूप से पेश आते हैं और टीम वर्क को महत्व देते हैं। TigerShroff के कुछ करीबी दोस्त Bollywood में और बाहर दोनों ही हैं। उनके अच्छे दोस्तों में दिशा पटानी का नाम प्रमुखता से आता है, जिनके साथ उनका अच्छा रिश्ता है। इसके अलावा उनकी दोस्ती श्रद्धा कपूर, कृति सैनन और सूरज पंचोली जैसे सहकलाकारों के साथ भी है। टाइगर की दोस्ती उनकी बचपन की दोस्त और स्टूडेंट ऑफ़ द ईयर की सहकलाकार तारा सुतारिया के साथ भी है। वे अपने दोस्तों के साथ अच्छा समय बिताने और मस्ती करने के लिए जाने जाते हैं। कहा जाता है कि TigerShroff की दोस्ती Bollywood के इकलौते सुपर हीरो ऋतिक रोशन के साथ भी हो गई है।
लोग रिश्तों में हदें पार करते हैं।
TigerShroff की कई अच्छी फिल्में हैं, लेकिन एक प्रमुख फिल्म है बागी।
मेरा एक ऐसा रिश्ता था जिसके लिए मैंने सरहदें पार कर दी।
इस फिल्म में वह एक युवा जिसके पास खतरनाक टैलेंट है, लेकिन उसे अपने पिता की मौत का सामना करना पड़ता है और उसकी मृत्यु को प्रतिपूर्ति करने के लिए वह एक बागी बनता है। फिल्म में उसकी कड़ी मेहनत, प्रेम और उसके सपनों को पूरा करने के लिए उसकी लड़ाई और जिंदगी के संघर्ष को फिल्म में बेहद खूबी के साथ दिखाया गया है। TigerShroff को उनकी पहली फिल्म ऐसे मिली कि फिल्म निर्माता साजिद नाडियाडवाला ने उनके अभिनय और मार्शल आर्ट कौशल को देखकर उन्हें अपनी फिल्म में लॉन्च करने का फैसला किया। टाइगर के पिता जैकी श्रॉफ के पुराने संबंधों और टाइगर की व्यक्तिगत प्रतिभा के कारण साजिद ने उन्हें मौका दिया। Heropanti के लिए टाइगर ने बहुत मेहनत की, जिसमें अभिनय, Dance और एक्शन सीन्स के लिए विशेष प्रशिक्षण भी शामिल था। TigerShroff की कुल कमाई 2024 में लगभग 16 मिलियन डॉलर से 30 मिलियन डॉलर के बीच अनुमानित है। भारतीय मुद्रा में यह लगभग 125 करोड़ रुपए से 250 करोड़ रुपए के बीच है। TigerShroff की आय का मुख्य स्रोत उनकी Bollywood फिल्मों से है, जहां वे प्रति फिल्म 20 से 25 करोड़ रुपए कमाते हैं। इसके अलावा उनकी आय ब्रांड एंडोर्समेंट्स जैसे पेप्सी, कैसियो और प्रोवल से भी होती है। उन्होंने फिटनेस और लाइफस्टाइल ब्रांड प्राउल भी लॉन्च किया है, जो फिटनेस संबंधी उत्पाद बेचता है। TigerShroff के पास मुंबई में एक लग्जरी घर और कई महंगी गाड़ियां भी हैं, जिनमें Range Rover, Mercedes Benz, Audi और बीएमडब्ल्यू शामिल हैं। उनकी अन्य संपत्तियों में रियल एस्टेट निवेश और फिटनेस जिम चेन भी शामिल हैं, जो उनकी कुल संपत्ति में योगदान करते हैं। TigerShroff के पास दो प्रमुख घर है। उनका प्रमुख निवास मुंबई में है, जिसकी कीमत लगभग आठ करोड़ रुपए है। यह घर समुद्र के किनारे स्थित है और इसमें सभी आधुनिक सुविधाएं उपलब्ध हैं। उन्होंने हाल ही में पुणे में एक घर खरीदा है, जिसकी कीमत लगभग सात दशमलव पाँच करोड़ रुपए है। यह संपत्ति 4248 वर्ग फीट में फैली हुई है और उन्होंने इसे मार्च 2024 में पंजीकृत किया था। इन दोनों घरों के अलावा टाइगर के पास कई अन्य रियल एस्टेट निवेश भी हैं। TigerShroff एक उभरते हुए सितारे हैं, जिन्होंने न सिर्फ Bollywood बल्कि लोगों के दिलों में भी अपनी जगह बना ली है। TigerShroff Bollywood के दिलों की धड़कन बनने के साथ साथ समाज के लिए चुपचाप और अच्छा करने में विश्वास करते हैं। फिल्मों के अलावा भी TigerShroff ऐसे काम करते हैं जिसके बारे हर कोई नहीं जानता है, लेकिन आज हम आपको उन कामों के बारे में बताएंगे जो TigerShroff को सबसे ऊंचे दर्जे पर ले जाकर खड़ा करते हैं। पिछले कई वर्षों से अभिनेता ने मुंबई स्थित चैरिटी संगठन रीच आउट फाउंडेशन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है।
बच्चों के लिए ओपन हार्ट सर्जरी के लिए फंडिंग से लेकर कैंसर रोगियों के उपचार का समर्थन करने, आदिवासी समुदायों के लिए सौर लालटेन प्रदान करने और भोजन कार्यक्रमों के माध्यम से आवारा जानवरों की भलाई सुनिश्चित करने तक उनकी भागीदारी अटूट रही है। 2021 में TigerShroff ने शहरी वनों और जलवायु परिवर्तन पर केंद्रित एक वैश्विक अभियान के लिए राजदूत के रूप में काम किया, जो यूएनईपी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के प्रमुख को समर्पित है। नॉर्वे के पूर्व जलवायु और पर्यावरण मंत्री एरिक सोलहेम के समर्थन से भामला फाउंडेशन द्वारा संचालित एक पहल में इसके अतिरिक्त विश्व पर्यावरण दिवस पर उन्होंने टाटा मुंबई मैराथन के साथ मिलकर ईच वन प्लांट वन पहल के लिए सहयोग किया, जिसमें नागरिकों से अपने घरों की सीमा के भीतर एक पौधा लगाने का आग्रह किया गया, जिससे एक हरियाली भरा भविष्य विकसित हो सके। TigerShroff एक मल्टी टैलेंटेड हीरो होने के साथ साथ एक शानदार इंसान भी हैं। उनके ऐसे ही नेक कार्यों के लिए यूथ आइकन अवार्ड भी मिला है। TigerShroff ने आमिर खान को धूम तीन के लिए बॉडी बनाने में इतनी मदद की थी कि आमिर खान उनसे इतना इम्प्रेस हुए कि टाइगर की पहली फिल्म का निर्माण करने के लिए बहुत उत्साहित हो गए थे, लेकिन व्यस्तता के कारण ये संभव नहीं हुआ। आप सभी ने टाइगर की बागी फिल्म जरूर देखी होगी, जिसने पूरी दुनिया में अरबों की कमाई की है। टाइगर ने अपनी फिल्म में सारे स्टंट खुद किए हैं। जब मीडिया ने उनसे पूछा कि क्या आप बॉडी डबल का इस्तेमाल करना नहीं पसंद करते हैं, तो टाइगर ने बताया वो भगवान शिव के भक्त हैं, सोमवार के व्रत रखते हैं। और टाइगर ने कहा कि शिव जी स्वयं विनाश के देवता हैं, तांडव के रचयिता हैं। वे मुझे प्रेरित करते हैं कि जब मैं कोई भी एक्शन सीन करूं तो अपने आसपास की हर चीज को शत्रु की तरह मिटा दूं।
लम्बिताम्बुजङ्गतुङ्गमालिकां
मैं शिव ऊर्जा की तरह कार्य करने की कोशिश में पूरी जान लगा देता है। शायद इसीलिए खतरनाक स्टंट भी बेहद असली और शानदार बन जाता है। TigerShroff में एक और अनोखी बात है कि वो कई जातीयताओं से संबंधित है, क्योंकि वो तुर्क, बंगाली, गुजराती और बेल्जियम वंश का मिश्रण है। उनकी मां की ओर से वो बंगाली और बेल्जियम नस्ल के हैं और पिता की तरफ से वो गुजराती और तुर्की है। वर्तमान में TigerShroff के पास मार्शल आर्ट की फिफ्थ ब्लैक बेल्ट भी है।
भी ऊँचा आ रहा हूँ।
TigerShroff को Bollywood में आए एक दशक का वक्त हो गया है। टाइगर ने अपने 10 साल के करियर में कई हिट फिल्में दी हैं।
दूँ मैं अब
मगर पिछले कुछ समय से अभिनेता की किस्मत कुछ खास अच्छी नहीं चल रही है। एक के बाद एक अभिनेता की लगातार तीन फिल्में फ्लॉप हुई हैं। अब अभिनेता Bollywood के एक दिग्गज अभिनेता के साथ नई फिल्म लेकर आने वाले हैं।
किस बात का इंतजार है? Live life.
TigerShroff जिस Bollywood डायरेक्टर के साथ अपनी आगामी फिल्म लाने जा रहे हैं वो कोई और नहीं बल्कि करण जौहर हैं। स्टूडेंट ऑफ द ईयर दो फीट में Tiger ने करण के साथ काम किया है। एक बार फिर वह करण के साथ पर्दे पर धमाल दिखाएंगे। काफी समय से इसकी चर्चा हो रही थी। एक हालिया रिपोर्ट के मुताबिक फिल्म की अनाउंसमेंट एक महीने के अंदर होने जा रही है।
मेरे साथ में।
करण जौहर की आगामी फिल्म एक बिग बजट की फीचर फिल्म होने जा रही है। फिल्म की कहानी बहुत दिलचस्प है, जिसको लेकर वह काफी समय से विचार कर रहे थे। सोर्स के मुताबिक यह करण जौहर द्वारा अपने बैनर धर्मा प्रोडक्शंस के तहत निर्मित एक फिल्म है। कई स्क्रिप्ट देखने के बाद Tiger और करण दोनों को लगता है कि 2025 में बड़े पर्दे पर वापसी के लिए Tiger के लिए यह सबसे अच्छी फिल्म है। तौर तरीकों पर काम किया जा रहा है और जून के अंत तक घोषणा होने की उम्मीद है।
मेरे नाल तू विसल बजा।
सबसे हटकर होगा किरदार। रिपोर्ट में आगे कहा गया है कि पिछले 10 साल के करियर में TigerShroff ने जितनी भी फिल्मों में काम किया है, करण जौहर के साथ आगामी फिल्म में उनका किरदार उनसे बिल्कुल अलग होगा। फिलहाल करण जौहर निर्मित फिल्म का निर्देशन कौन करेगा, इसका ऐलान नहीं हुआ है। करण जौहर के अलावा TigerShroff आगामी फिल्म स्क्रू ढीला में नजर आएंगे।
किस बात का इंतजार है? Live life.
मेरे नाल तू विसल बजा।